सोलन में जिला परिषद में भाजपा और कांग्रेस दोनों को ही बहुमत नहीं मिला था। सत्रह जिला परिषद सदस्यों में से भाजपा के केवल सात सदस्यों ने ही जीत हासिल की थी और सात पर आज़ाद उम्मीदवार काबिज थे और केवल तीन पर कांग्रेस विचारधारा के प्रत्याशी जीत कर आए थे। भाजपा के सामने आज़ाद प्रत्याशी ही चुनौती की तरह खड़े थे और वह जिला परिषद पर कब्जा करने के दावे भी कर रहे थे। स्थानीय जिम्मेदार भाजपा नेताओं को आभास होने लगा था कि उनके हाथों से रेत की तरह जिला परिषद का पद निकलने वाला है, जिसकी खबर प्रदेश हाईकमान को लगी और जिला परिषद बनाने की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री हिमाचल के राजनीतिक सलाहकार और भाजपा महामंत्री त्रिलोक जम्वाल को सौंपी गई। राजनीति में परांगत त्रिलोक जम्वाल ने आज़ाद प्रत्याशियों में ऐसी सेंधमारी की जिसकी वजह से एक बार गेंद फिर से भाजपा के पाले में आ गिरी। जो संख्या भाजपा की सात पर अटकी थी, वह दोगुनी यानी चौदह हो गई। सोलन भाजपा नेता इसे चमत्कार मान रहे हैं और अपने नेता त्रिलोक जम्वाल की तारीफ़ करते थक नहीं रहे हैं। प्रदेश कार्य समिति के सदस्य राजेश कश्यप ने भी जिला परिषद की इस जीत का श्रेय केवल त्रिलोक जम्वाल को दिया है। भाजपा वरिष्ठ नेता राजेश कश्यप ने कहा कि जिला परिषद भाजपा के कब्जे में आने से पहले ऐसा प्रतीत हो रहा था कि भाजपा जिला परिषद सोलन पर अपना कब्जा नहीं कर सकेगी, लेकिन भाजपा महामंत्री त्रिलोक जम्वाल की राजनीतिक चतुरता और दूरगामी सोच के कारण भाजपा ने जिला परिषद सोलन पर आखिरकार कब्जा कर ही लिया। उन्होंने कहा कि स्थानीय मंत्री राजीव सहजल और मुख्यमंत्री के सलाहकार त्रिलोक जम्वाल द्वारा ऐसी बिसात बिछाई गई जिससे हारी हुई बाजी भी भाजपा मारने में कामयाब हुई है। उन्होंने कहा कि जिला परिषद अब सोलन के सभी क्षेत्रों का बिना किसी भेदभाव से विकास करेगी। उन्होंने कहा कि त्रिलोक जम्वाल की राजनीतिक सूझबूझ से जिला परिषद पर जीत हासिल कर ली गई है। अब भाजपा जल्द ही बीडीसी पर भी जीत हासिल करेगी।
माननीय त्रिलोक जम्वाल जी ने बड़े जो है राजनीतिक चतुरता के साथ सोलन जिला परिषद का गठन किया है, जो कि एक समय ऐसा लगता था कि कठिन है, लेकिन उन्होंने दिन रात परिश्रम करके पिछले चार पाँच दिन लगातार जो है उन्होंने अच्छा परिश्रम किया और अपनी अच्छी जो है एक इंटेलिजेंट मूव चला करके जिला सोलन में जो है भारतीय जनता पार्टी का परचम जिला परिषद पर फहराया है, बहुत ही सराहनीय है। इंडिपेंडेंस जहाँ तक हम सवाल आप कर रहे हैं, वो लोगों का एक परसेप्शन था कि शायद जो है इंडिपेंडेंट्स जो है वो जिला परिषद में चेयरमैन या वाइस चेयरमैन जो है बन जाएंगे, लेकिन जिस चतुराई के साथ और जिस राजनीतिक कटुता के साथ जो है माननीय श्री त्रिलोक जम्वाल जी ने और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, हमारे संगठन ने, भाजपा के संगठन ने और हमारे जो स्थानीय यहाँ के हमारे मंत्री हैं श्री राजीव सैजल जी, उन्होंने बड़ा अच्छा जो है मूव चलाई और सभी लोगों को इकट्ठा किया। और वैसे भी जिला परिषद जो है एक सभी लोगों को एक लाभ देने वाली एक संस्था है, इसमें राजनीतिक का इतना कोई महत्व नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि सरकार भारतीय जनता पार्टी की है तो आज अगर जिला परिषद भारतीय जनता पार्टी की होती है, उससे जो है सभी जनता को जो है उसका फ़ायदा होने वाला। अब नेक्स्ट मूव हमारी जो है वो नेचुरली अब जिला परिषद बन चुकी है। आ, मेरी विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसी में तो कंडा घाट एक मेन जो बीडीसी बनती है, बाकी जो सोलन की है वो कसौली के साथ मिलकर हम बनाते हैं। अब इसी पे हम जो है काम कर रहे हैं, संगठन इसके ऊपर काम कर रहा है और आने वाले दिनों में हम दोनों जगह जो है बीडीसी भी भारतीय जनता पार्टी की बनाएंगे।